So hello guys, welcome to Pragati classes. जैसा कि आपको पता है कि इस साल class 10 में एक नए टाइप का क्वेश्चन जो है इंग्लिश के पेपर में आपको देखने को मिलेगा, that is paragraph analyse पे जो है आपका क्वेश्चन आएगा 5 मार्क्स के लिए। तो इसके लिए आपको किस तरीके से क्वेश्चन का आंसर लिखना है, जिससे मैं यहाँ पर एग्जाम्पल ले रही हूँ ना, आपके सीबीएसई जो ने, जिसने सीबीएसई का जो ऑफिशियल सैंपल पेपर आया था ना, उसी के अंदर ये क्वेश्चन था और हालांकि उन्होंने मार्किंग स्कीम में भी इसका सोल्यूशन नहीं दिया, तो स्टूडेंट काफी कंफ्यूज थे कि इस टाइप के क्वेश्चंस को हम कैसे करेंगे। तो देखिए, एक आपका जो इस टाइप का क्वेश्चन आएगा ना, सबसे पहली बात जो आपका ये पर्टिकुलर क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ रहेगा, तो इसके अंदर ना जो है ना आपको एक पूरा का पूरा पैराग्राफ गिवन होगा, उसके बारे में जो आपको पढ़ना होगा। पढ़ने के बाद आप देखेंगे कि इसको हम किस तरीके से एनालाइज करके लिख सकते हैं। यहाँ पर हमारा पैराग्राफ क्या कहता है, the ban on single use plastic is impractical, कि मतलब सिंगल यूज Plastic पे जो Ban करना बहुत ही इम्प्रैक्टिकल है। The purpose of article like bags and packaging is ultimately to make human life easier. मतलब जिस, जो सिंगल यूज Plastic का जो हम यूज करते हैं बैग्स के रूप में, पैकेजिंग के रूप में, जिसकी वजह से ह्यूमन की लाइफ बहुत ही ईजी बन चुकी है। और Plastic article do this well, और ये Plastic की ही चीजें हैं जो कि इस चीज को अच्छी तरीके से यूज कर पा रही हैं, so they should not be ban, तो इसलिए इसे Ban नहीं करना चाहिए। तो ये तो है पैराग्राफ जो कि किसी मैगजीन्स में लिखा हुआ था, ठीक है ना, ये आपको दिया। उसके बाद आपसे क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है, write a paragraph to analyse the given argument. इस आर्ग्यूमेंट को, अ, देखते हुए आप एनालाइज करो, उसके बाद एक पैराग्राफ लिखना है। क्यों? क्योंकि 5 मार्क्स का है तो आपको ज्यादा वर्ड्स के साथ लिखना नहीं है, सिर्फ वो आपको चेक कर रहे हैं कि इस टाइप के क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कर पाते हो कि नहीं कर पाते हो, ठीक है ना, क्योंकि ये ऐसी चीजें रटी रटाई नहीं है, आप खुद ही प्रिपेयर करोगे वहां पर। मैं आपको बताऊंगी कि अगर टॉपिक चेंज हो जाएगा ना तो आपको क्या करना है। You could think about what alternative explanation might weaken the given conclusion. आप जो है इस क्वेश्चन का आंसर कई चीजों में दे सकते हैं। आप पहला ये होगा कि आपका जो भी ये स्टेटमेंट लिखा हुआ, जो भी ये पैराग्राफ लिखा है, इसके अगेंस्ट में लिखो, ठीक है ना। उसके अलावा ये हो सकता है कि आप इसके सपोर्ट में ही लिखो और ज्यादा मजबूत करके, तो इस आर्ग्यूमेंट के अकॉर्डिंग लिखना है, ठीक है ना। अब देखिए इसका सोल्यूशन किस तरीके से लिखने वाले हैं हम, ठीक है ना। Argument for accept ban on plastic, plastic ban पे जो है इस चीज को लिखा हुआ था, तो हम क्या करेंगे, वैसे भी Plastic ban of course, of course आप चाहें तो उस पर भी सपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको सपोर्ट करने के लिए ना एक अच्छा पॉइंट देना पड़ेगा जिससे टीचर इंप्रेस हो, एग्जामिनर इंप्रेस हो। लेकिन आपको भी पता है कि आप एज अ स्टूडेंट हमें पता है कि Plastic कितना ज्यादा खतरनाक है, तो हम इस पॉइंट से बिल्कुल भी एग्री नहीं कर रहे हैं। कुछ अलग पॉइंट होगा तो आप उसमें लिखेंगे कि हाँ, अगर आप उसके साथ एग्री करेंगे तो उस एग्री को लिखेंगे और उसके बाद दो तीन जो सेंटेंस है वो लिख देंगे, आपका काम बन जाएगा। बहुत ही ज्यादा ईजी है, जितना स्टूडेंट को लग रहा है ना डिफिकल्ट, उतना बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है। अब देखिए हम किस तरीके से लिख रहे हैं। I don't agree that the plastic ban is impractical. मुझे नहीं लगता कि हाँ Plastic Ban कुछ इम्प्रैक्टिकल है। No doubt plastic has become an integral part of our fast paced life, but it does not mean that its side effect can be ignored. इस बात पे कोई भी शक नहीं है कि Plastic जो है हमारी जिंदगी का एक इंटीग्रल पार्ट बन चुका है, एक इंपॉर्टेंट हिस्सा बन चुका है, लेकिन इसका कतई ये भी मतलब नहीं है कि हम इसके जो साइड इफेक्ट को इग्नोर करें। Negligent disposable of plastic bag leads to choked in. हम क्या करते हैं, Plastic बैग को ऐसे ही डिस्पोज कर देते हैं, कहीं पे भी फेंक देते हैं, जिससे क्या होता है बड़ी बड़ी नालियां जो है जाम हो जाती हैं। एनिमल्स जो है कभी कभी Plastic बैग को खा लेते हैं, खाने के साथ में, तो उसके अलावा फिर उनको दिक्कत होती है। उसके अलावा जो गर्म खाना को पैक किया जाता है Plastic में, तो वो क्या करता है, Plastic के साथ रिएक्ट करके उसे जो है खतरनाक चीजें बनती है, जिससे लोगों को बीमारियों का सामना भी करना पड़ता है। और इसके अलावा सबसे बड़ी स्टेटमेंट तो ये है कि Plastic क्या एक नॉन बायोडिग्रेडेबल है, तो इस वजह से इसको जो है कंप्लीटली तरीके से Ban किया जाना चाहिए, ठीक है ना। इतना हमने लिखा, थोड़ा सा हम और लिखेंगे बस खत्म कर देंगे, क्योंकि फाइव मार्क्स का ही क्वेश्चन है, ठीक है ना। आप ऐसे की तरह नहीं लिखोगे, इतना दो ढाई सौ में हम लिख रहे हैं। Citizen must cooperate with the government by using traditional cloth bags और reusing a bag before throwing it away. Citizens को क्या करना चाहिए, गवर्नमेंट की इस पॉलिसी के साथ कोऑपरेट करना चाहिए। और हमें क्या करना चाहिए, जैसे हम ट्रेडिशनली कपड़े का बैग यूज करते थे या फिर उन्हीं बैग को हम बार बार यूज करें इससे पहले कि फेंक दें, ठीक है ना। There should be fine and charges if someone use single use plastic. इसके अलावा क्या हो सकता है कि फाइन या फिर चार्ज लगाना चाहिए ताकि जो मतलब कोई भी सिंगल यूज Plastic यूज करे तो उसमें हमें फाइन लगाना चाहिए। It can compel people to carry this own carry bags और कंटेनर। तो ये चीजें जो है मजबूर कर देंगी कि अब लोग जो है खुद ही अपना बैग लेकर आएंगे, कंटेनर लेकर आएंगे। The say no to plastic bag campaign must start from individual. ये जो Plastic बैग को हमें ना कहना है ना, इसको इंडिविजुअल से स्टार्ट करना होगा, तब जाकर ये नेशनल लेवल पर सक्सेस हो पाएगा। तो आपने देखा ना, ये आपका जो क्वेश्चन है ना बहुत ही सिंपल आएगा। जैसे कोई भी आपका टॉपिक दे दिया, जैसे सिंगल जो ऐसे आपका Plastic बैग पे दे दिया, इसके अलावा कुछ अलग टॉपिक भी दे सकते हैं, मोबाइल फ़ोन पे दे देंगे कि मोबाइल फ़ोन का यूज़ जो है, क्योंकि ये इस टाइप का टॉपिक है जिसमें लोग सपोर्ट भी करेंगे और उसको वो भी करेंगे, ठीक है ना, टेक्नोलॉजी पर दे देंगे, ठीक है ना। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है और जो है आपको इतने ही सिंपल सिंपल वर्ड को यूज़ करके ही लिखने हैं। बाकी आप वीडियो को लाइक कीजिए, दूसरे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कुछ अलग टॉपिक अगर आपके माइंड में आ रहा है ना जो कि जिसपे कि इस टॉपिक पे क्वेश्चन बन सकता है, तो उसको फटाफट से कमेंट बॉक्स में लिख के भेज दीजिए। उस पर्टिकुलर की भी वीडियो आपको लिए प्रोवाइड हो जाएगी। तो वीडियो को जितना हो सके अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, क्योंकि जितने ज़्यादा व्यूज आएंगे उतना ज़्यादा एक इंस्पिरेशन मिलता है कि हम आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहें। बाकी जो चैनल पर जो नए बच्चे हैं वो फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले।